नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे Chennai Petroleum Corporation Limited के क्वार्टर टू के रिजल्ट के बारे में। कंपनी के ओवरऑल रिजल्ट कैसे रहे इसके बारे में बात करेंगे, साथ साथ रिजल्ट का एनालिसिस भी करेंगे और कंपनी के फाइनेंशियल नंबर को भी देखेंगे। सबसे पहले कंपनी की इनकम और एक्सपेंसेस को देख लेते हैं। तो पिछले साल सितंबर के क्वार्टर में कंपनी की इनकम जो है तेरह हजार नब्बे करोड़ थी, जबकि इस साल सितंबर के क्वार्टर में कंपनी की इनकम जो है बाईस हजार आठ सौ अट्ठानवे करोड़ रही है। कंपनी की इनकम में जो है ईयर ऑन ईयर बेस पे काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है, वहीं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस पे कंपनी की इनकम में जो है कमी देखने को मिली है। इसके बाद कंपनी के एक्सपेंसेस को देख लेते हैं, जो कि पिछले साल के सितंबर में जो है कंपनी के एक्सपेंसेस तेरह हजार छह करोड़ के रहे थे, वहीं इस बार जो है बाईस हजार आठ सौ इकहत्तर करोड़ के कंपनी के एक्सपेंसेस रहे हैं, जिसमें कंपनी के एक्सपेंसेस में ईयर ऑन ईयर बेस पे काफी ज्यादा बढ़त देखने को मिली है, वहीं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस पे कंपनी के एक्सपेंसेस कम हुए हैं। इसके बाद कंपनी का नेट Profit और कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी देख लेते हैं, जिसमें कंपनी का नेट Profit पिछले साल सितंबर में जो है इकसठ करोड़ के आसपास था, वहीं इस बार जो है कंपनी का नेट Profit घटकर सत्रह करोड़ रह गया है। कंपनी के नेट Profit में ईयर ऑन ईयर बेस पे काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है, वहीं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस पे बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है। कंपनी का Profit कम होने से कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी घटा है, जो कि पिछले साल सितंबर में जो है चार रुपए दस पैसे के आसपास था, वहीं इस बार जो है एक रुपए चौदह पैसे के आसपास रह गया है। इसके बाद कंपनी के मार्जिन और डेट टू इक्विटी रेशियो को देख लेते हैं, जिसमें कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो पिछले साल सितंबर में जो है छह दशमलव अड़तीस के आसपास था, वहीं इस बार जो है एक दशमलव चालीस के आसपास है, जिसमें ईयर ऑन ईयर बेस पे काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है कंपनी के डेट में। वहीं कंपनी के ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करें तो पिछले साल सितंबर में जो है कंपनी के ऑपरेटिंग मार्जिन दो परसेंट के आसपास थे, वहीं इस बार जो है आठ परसेंट के आसपास है। और इसके अलावा कंपनी के नेट Profit मार्जिन को भी देख लेते हैं, जो कि पिछले साल सितंबर में जो है जीरो दशमलव उनसत्तर परसेंट के आसपास थे, वहीं इस बार जो है छह परसेंट के आसपास है। कंपनी के ओवरऑल रिजल्ट की बात करें तो कंपनी के रिजल्ट में काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली है, लेकिन कंपनी के मार्जिन बढ़े हैं, साथ साथ कंपनी पर डेट भी कम हुआ है, लेकिन कंपनी के Profit कम होने से कंपनी का शेयर में बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। बाकी अगर आपको वीडियो से वैल्यू मिली हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।